Hello everyone, welcome to my channel. मैं महेश राय स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल में। तो हम कर रहे हैं TGT PGT को लेके इंपॉर्टेंट प्रश्न और अभी KVS में वैकेंसीज बहुत सारी आ रही हैं, देखने को मिल रही हैं। दिल्ली में भी आ चुकी हैं और हरियाणा में भी आने वाली है या आ चुकी हैं। आप जरा देख लेना क्योंकि अभी हर जगह पे KVS की वैकेंसीज अभी फेब में, हाँ मार्च में आपको देखने को मिलेगी, हर जगह पे वैकेंसीज आएंगी, ठीक है। ये टाइम होता है जनवरी फरवरी, वैसे तो होता है दिसंबर से स्टार्ट हो जाता है, लेकिन अभी तो बंद था कोविड की वजह से, तो इसलिए फेब मार्च में ये वैकेंसीज आ रही हैं, तो आप सभी अप्लाई कीजिए, ठीक है। और जून जुलाई में आपको बहुत जगह की वैकेंसीज गवर्नमेंट वाली वो देखने को मिलेगी। ये प्राइवेट, ये कॉन्ट्रैक्ट बेस की जॉब्स अभी आ रही हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 326, 72 मेलों का वर्णन किस विद्वान द्वारा किया गया? आचार्य भरत, मतंग, भातखंडे या व्यकटमुखी? और इसका सही आंसर होगा डी, व्यकटमुखी, ठीक है। 72 मील का वर्णन व्यकटमुखी के द्वारा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 327, जो एक राग से दूसरे राग में प्रवेश कराए कहलाता है? पूर्वांग राग, उत्तरांग राग, परमेल प्रवेशक या सिंधी प्रकाश राग? सही आंसर होगा इसका सी, परमेल प्रवेशक राग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 328, मतंग ने नाद के कितने भेद माने हैं? 5, 6, 7, 3। तो मतंग ने 5 माने हैं नाद के भेद, ठीक है। सूक्ष्म, अति सूक्ष्म, कृतम और कौन कौन सा है, दो और है वो, ठीक है। अभी मैं बताता हूं आपको। सूक्ष्म, अति सूक्ष्म, व्यक्त, अव्यक्त, कृतम, ये है 5, ठीक है। सूक्ष्म कहाँ से उत्पन्न होता है नाद? नाभि से। अति सूक्ष्म हृदय से। व्यक्त कहाँ से होता है? तो गले से, कंठ से। अव्यक्त कहाँ से होता है? अव्यक्त तो वो तालु से। अकृतम कहाँ से होता है? तो मुख से, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो इसलिए इसका आंसर होगा 5।
ठीक है। क्वेश्चन नंबर 329, जिस स्वर से जाति गायन प्रारंभ होता है उसे कहते हैं ग्रह, न्यास, अंश या उपन्यास। जिस स्वर से जाति गायन प्रारंभ होता है, तो जाति गायन जहां से प्रारंभ होता है उसे ग्रह कहते हैं। ठीक है, ये याद रखना, जाति गायन जहां से प्रारंभ होता है उसे ग्रह कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 330, सादरा किसे कहते हैं? टप्पे को, चैती को, ध्रुपद को या धमार को? सही आंसर का होगा इसका चेती। सादरा चैती को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 331, पंजाबी भाषा का प्रयोग किस गायन शैली में होता है? ध्रुपद, तराना, टप्पा या ख्याल? तो सी आंसर होगा इसका टप्पा। पंजाबी भाषा का प्रयोग टप्पे में किया जाता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 332, स्वर की दृष्टि से रागों में कितने वर्ग बताए गए हैं? 3, 4, 5 या 6? तो इसका सही आंसर होगा ए, 3 बताए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 333, विकृष्ट शब्द से क्या अभिप्राय है? मंद्र स्वरों में गायन, मध्य स्वरों में गायन, तार स्वरों में गायन या इनमें से कोई नहीं? ये आंसर होगा इसका मंद्र स्वरों में गायन, विकृष्ट शब्द का अभिप्राय है ये। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 334, रामायण कालीन संगीत में कितनी जातियां का उल्लेख है? 5, 6, 7 या 8? सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये सारे कर लेना। मैं थंबनेल जो बनाता हूँ उसमें लिखता हूँ कि इंपॉर्टेंट है, वो ऐसे ही नहीं लिखा है, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो जितने भी इंपॉर्टेंट वाले मैंने ऐसे करके करवाए हैं वो सारे जरूर कर लें। उसके बाद मैंने LT grade के लिए कम से कम 30 वीडियोस बनाई हैं, वो सब एक लाइन से सारी देखिए। उसके बाद आपको क्या करना है, यूपी TGT PGT को लेके मैंने वीडियोस बनाई हैं, वो सारी वीडियोस देखिए, आपकी TGT PGT को लेके आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। डेली आप 2 से 3 वीडियोस देखें जिससे आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। अगर नेट के लिए तैयारी करें तो नेट के लिए अलग से मैंने बना रखा है, सारे क्वेश्चन पेपर करवा रखे हैं, तो वो भी जाके आप देख सकते हैं अगर नेट की तैयारी कर रहे हैं तो। इसका सही आंसर होगा 7। रामायण कालीन संगीत में कितनी जातियों का उल्लेख है? तो 7।
क्वेश्चन नंबर 335, धमार ताल का प्रयोग किस गायन शैली के साथ किया जाता है? ख्याल, टप्पा, धमार या ठुमरी? इसका सही आंसर होगा सी, धमार। धमार ताल का प्रयोग तो धमार के ही साथ किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 336, संगीत एवं कला के लिए प्रसिद्ध विश्वविद्यालय किस स्थान पर स्थित है? रायगढ़, खैरागढ़, प्रतापगढ़ या मध्य प्रदेश? संगीत और कला के लिए प्रसिद्ध विश्वविद्यालय, सही आंसर इसका बी होगा, खैरागढ़। क्वेश्चन नंबर 337, निम्न में से कौन सा वाद्य समानांतर सप्तक पर आधारित है? तबला, हारमोनियम, तानपुरा या सितार? मतलब कि उसको हिलाया डुलाया नहीं जा सकता उसके स्वरों को, तो बी आंसर होगा हारमोनियम है वो, ठीक है। हारमोनियम फिक्स होता है ना स्वर, उसमें आपको चेंज नहीं कर सकते। तबले में कर सकते हो, स्वर को ऊपर कर सकते हो, स्वर को नीचे कर सकते हो, तानपुरी में कर सकते हो, सितार में कर सकते हो, लेकिन हारमोनियम में ये नहीं किया जा सकता, इसलिए इसे कहते हैं समानांतर। और सुशीर वाद्य के अंतर्गत इसे लिया जाता है क्योंकि ये हवा के दबाव से बजाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 338, जिन वाद्यों में वायु द्वारा ध्वनि उत्पादित की जाती है उसे कहते हैं तत्वाद्य, सुशीरवाद, वायुवाद्य या तारवाद्य। अभी अभी मैंने इसका बताया, अभी अभी क्वेश्चन आ गया। इसका सही आंसर होगा बी, सुशीरवाद्य के अंदर गिना जाता है जो ध्वनि वायु के द्वारा उत्पादित की जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 339, तंबूरे तानपुरे का वर्तमान स्वरूप किस शताब्दी की देन है? 10वीं, 11वीं, 12वीं या 13वीं? देखिए इसका सही आंसर होगा डी, 13वीं शताब्दी की देन है, ठीक है। तानपुरे का वर्तमान स्वरूप या तंबूरे का वर्तमान स्वरूप कौन सी शताब्दी का then है? तो 13वीं शताब्दी का then है। क्वेश्चन नंबर 340, निम्न में से परमेल प्रवेशक राग है? दरबारी कान्हड़ा, मुल्तानी, तोड़ी या उपयुक्त में से कोई नहीं।
देखिए एमसीक्यूज हमें इसलिए भी ज़्यादा पढ़ने चाहिए क्योंकि अगर हम ज़्यादा इसको करते हैं तो हमारे माइंड में वो सेट हो जाता है। एग्जाम में अगर जब भी आएगा तो आपके माइंड में वो आ जाएगा कि इसका ये आंसर है, इसका ये आंसर है। तो आप ये सब ज़रूर करें, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बाकी थ्योरी के लिए मैं थ्योरी भी लाऊंगा, थोड़ा टाइम दीजिए, मैं थ्योरी भी लाऊंगा। अभी थोड़ा सा टाइम नहीं मिलता इसलिए मैं नहीं ला पाता थ्योरी, और जैसे ही टाइम मिलेगा मैं, क्योंकि थ्योरी की क्लास होगी ना तो वो थोड़ी बड़ी होगी, 1 घंटे तक की होगी वो क्लास, अगर मैं एक चीज़ को समझाता हूँ तो। और मैं उसको 2-3 तरीके से समझाऊंगा। एक तो पूरा पढ़ के मैं आपको बता दूंगा, उसके बाद जो उसके इम्पोर्टेंस हैं जो थ्योरी में आपको किस तरीके से क्या क्या चीज़ मेन चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है, वो सारी चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगा थ्योरी में, ठीक है। टेंशन ना ले, अच्छे से अभी तैयारी करें, सारी वीडियोस देखें और शेयर करें चैनल को, और पॉजिटिव रहें। सही आंसर होगा मुल्तानी। परमेल प्रवेशक राग कौन सा है? तो मुल्तानी है। क्वेश्चन नंबर 341, निम्नलिखित में से कौन सा राग उत्तरांगवादी है? नायकी कान्हड़ा, पहाड़ी, अलहिया बिलावल, दुर्गा। तो उत्तरांगवादी है अलहिया बिलावल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 342, निम्न में से कौन सा राग उत्तरांगवादी है? देसी, श्याम कल्याण, देवगिरी बिलावल या देशकार। और इसका जो सही आंसर है वो डी है, देशकार। क्वेश्चन नंबर 343, निम्न में से किस राग का आधार लोक धुन है? जैताश्री, गौरी, पहाड़ी या भटियार। अपने नोट्स जरूर बनाएं और अच्छी बुक्स पढ़ें जिससे कंफ्यूजन ना रहे। डेली पढ़ने की आदत लगाएं, डेली पढ़ें। अगर डेली नहीं पढ़ोगे तो आपका रूटीन सेट नहीं होगा। एक टाइम टेबल बना के आप पढ़ा कीजिए कि 4 घंटे तब पढ़ना है, 4 घंटे तब पढ़ना है। जैसे आप कम पढ़ पाते हैं, अगर आप जॉब कर रहे हैं तो फिर आप कम पढ़िए, कोई बात नहीं है उसमें। अब 2-2 घंटे सेट कर लीजिए, 2 घंटे इस टाइम पढ़ना है, 2 घंटे इस टाइम पढ़ना है, वरना नाइट ही में आप पढ़ लीजिए 3-4 घंटे। तो अपना टाइम सेट करके रखिए, पहले 2-3 घंटे से स्टार्ट करिए और धीरे धीरे उसको बढ़ाइए।
सही आंसर है इसका सी पहाड़ी। निम्न में से किस राग का आधार लोक धुन है? तो पहाड़ी का है। क्वेश्चन नंबर 344, निम्न में से उत्तरांग प्रधान राग कौन सा है? दरबारी कान्हड़ा, आनंद भैरव, बहार या वृंदावनी सारंग। अब आपको अच्छा लग रहा होगा, मैंने थोड़ा फास्ट कर दिया। अब आपको वीडियोस जल्दी जल्दी आंसर मैं देता हूं। सही है ना इतना? अगर ज्यादा जल्दी लगे तो बता देना, मैं धीरे धीरे फिर करवाऊंगा। इसका सही आंसर होगा बहार। ठीक है, उत्तरांग प्रधान राग कौन सा है? तो बहार। इनमें से क्वेश्चन नंबर 345, सिंदूरा किस अंग का राग है? आसावरी, कल्याण, खमाज या काफी? इसका सही आंसर डी होगा, काफी। ठीक है, निम्न में से क्वेश्चन नंबर 346 है, निम्न में से उत्तरांगवादी राग का नाम बताइए। जैत, सोहनी, छायानट, शंकरा। देखो एमसी क्वेश्चन में भी ना ऐसे क्वेश्चन आपको करने हैं जो आते हैं, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन मत कीजिए जो आएंगे ही नहीं, ठीक है। आप इस बार का भी आप नेट का क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, जो यूपी टीजीटी का आया था वो क्वेश्चन पेपर देख लीजिए, यूपी पीजीटी का क्वेश्चन पेपर उठा के देखिए, आपको पता चलेगा कि किस लेवल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं टीजीटी पीजीटी में, नेट में भी, ठीक है। अब भले ही पहले के क्वेश्चन पेपर भी उठा के देखिए, आपको एक क्लियर होगा कि इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, इस लेवल के भी क्वेश्चन आते हैं, है ना। तो एक तरीका होता है एमसीक्यू का भी। एमसीक्यू भी वही करना है जो आपको जो चांस होते हैं आने के। डी आंसर होगा इसका शंकरा। उत्तरांगवादी कौन सा है? तो शंकरा है। क्वेश्चन नंबर 347, निम्न में से उत्तरांग प्रधान राग को पहचाने। यमनी बिलावल, चंद्रकोश, सोनी, कलिंगड़ा।
उत्तरांग प्रधान राग को पहचाने, तो सी होगा इसका सोहनी। ठीक है, देखिए अब क्वेश्चन नंबर 348, चंद्रकोश किस that का राग है? भैरवी, तोड़ी, कल्याण या बिलावल? चंद्रकोश, तो ये जो है वो है बिलावल का, ठीक है, सॉरी ये भैरवी का होगा चंद्रकोश। क्वेश्चन नंबर 349, पूरिया धनाश्री राग किस थाट का राग है? आसावरी, मारवा, खमाज, पूर्वी। देखिए एक बात मैं आपको बता देता हूं कि जो राग वाले प्रश्न होते हैं ना जितने भी, वो राग आपको अगर आता है फिर तो उसका आंसर आप आराम से दे दोगे, अगर नहीं आता तो क्या आप उस राग को सीखने बैठ जाओगे? हाँ, तो सीख लोगे तो और अच्छी बात है, लेकिन राग तो कम से कम आपको 100 के करीब या 150 इतने आपको आने चाहिए थ्योरी के हिसाब से। अगर आप किसी भी TGT PGT के लिए अप्लाई करते हैं, नेट के लिए अगर कर रहे हैं तो इतने कम से कम आने चाहिए। तो क्या सब सारे राग आप सीखोगे तो कितना टाइम लग जाएगा। तो इसलिए इसके लिए आपको एक चार्ट बनाइए, उसमें राग लिखिए, ठाट वाट, समय, जाति, है ना, सब कुछ उसमें उसका लिखिए, वादी संवादी सब, तभी आपका राग हो पाएगा। और उसे देखिए, डेली देखिए उसे, वरना भूल जाओगे आप, राग को करोगे और भूल जाओगे, करोगे भूल जाओगे। इसलिए उसका चार्ट बना के आप जहाँ सोते हैं वहां लगा लीजिए, कोई रूम में लगा लीजिए, उससे आपको ज्यादा समझ में आएगा। अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं तो आप चार्ट पे ही बनाइए, लेकिन उसको चिपकाना मत, उसको फोल्ड करके किसी नोटबुक में आप रखिए और जैसे ही कोई प्रश्न आता है तो उसे खोल के देखिए, डेली पढ़िए, 2 या 2-3 दिन पर पढ़िए, वो आपको ज्यादा हेल्प करेगा, बहुत जरूरी है वो। ठीक है, अगर राग आपका नहीं है क्लियर तो, अगर राग क्लियर है तो कोई बात ही नहीं है। डी आंसर होगा इसका पूर्वी। पूरिया धनाश्री राग किस ठाट का है? तो पूर्वी ठाट का है। तो यही होता है राग में। और एक ये चीज होती है ना कि फिक्स नहीं होता कि यही पूछा जाएगा। जैसे कि आपको मैं बताता हूँ, जैसे घराना, हाँ, अब घराने में ना ज्यादातर फिक्स होता है, मैं श्योरिटी नहीं कह रहा कि 100% ही फिक्स होता है, लेकिन घराने में सबसे ज्यादा पूछा क्या जाता है आप ये देखिए, तो सबसे ज्यादा पूछा जाएगा आपका जैसे कि कुछ किसी का भी लीजिए, भात खंडे जी का ले लीजिए या किसी का भी, पलुस्कर जी का ले लीजिए, ये कौन से घराने से हैं, ये पूछा जाएगा ये कौन से घराने से हैं, इनकी पुस्तक कौन सी है और इन्हें कौन सा पुरस्कार मिल चुका है, कौन सा पुरस्कार मिल चुका है इन्हें, ये सब पूछा जाता है। पुरस्कार में भी वो पूछा जाता है उनका पुरस्कार जो जैसे अलंकार, उन्हें किसी को पद्म भूषण मिला है और पद्मश्री भी मिला है, तो पद्म भूषण के बारे में उनके लिए पूछा जाएगा, ज्यादातर चांस होता है ऐसा, ठीक है। उनको जो हायर मिला होता है ना वो पूछा जाता है। तो इसमें भी थोड़ा फिक्स है ना, जैसे इसमें उनके पिता का नाम क्या है, उनके गुरु का नाम क्या है, ये सब बहुत कम पूछा जाता है, ना के बराबर। इनका सन बताइए, है ना, इनके जन्म का सन बताइए, ये सब पूछा जा सकता है लेकिन बहुत कम पूछा जाता है। ज्यादातर पूछा जाता है इनके द्वारा बुक्स कौन सी लिखी गई है, इनको कौन सा सम्मान मिला है, कौन से सन में सम्मान मिला है, ये सब पूछा जाता है। और कौन से घराने से है, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है, कौन से घराने से। तो ये दो तीन चीजें हैं घराने में जो सबसे सबसे ज्यादा पूछी जाती है। तो लेकिन राग का ना ऐसा नहीं है कुछ भी, राग में आपसे तो 10 चीजें हैं वो पूछी जाएंगी, जैसे आपका जाति, वादी, संवादी, समय, हाँ, उसका संप्रगतिक राग जो कौन सा है वो, हाँ, और सुरा, मतलब कि कोई एक खंड दे दिया जाएगा, सुरावली दे दी जाएगी आपको और उसमें से पूछ दिया जाएगा कि बताइए कौन सा राग है, तो उसको कैसे समझोगे। तो ये कुछ चीजें होती हैं, तो उसके लिए वो बहुत जरूरी है। तो अगर आपको अच्छा लगे तो आपको कर सकते हैं, ना अच्छा लगे तो मत करना। तो इसका सही आंसर पूर्वी होगा, पूरिया धनाश्री का। और आज का अंतिम प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 350, निम्न में से परमेल प्रवेशक राग को पहचाने, आसावरी, खमाज, जय जयवंती या पूरिया कल्याण। मैं तो अपनी तरफ से आपको बिल्कुल सही बताता हूं ताकि आप सबकी हेल्प हो सके। मैं हमेशा चाहता हूं कि मेरी तरफ से आपकी जितनी भी हेल्प हो जाए मैं पूरी कोशिश करता हूं। बाकी आप सब भी अपना फीडबैक दिया कीजिए ताकि मुझे पता चल सके कि आप सबको अच्छा तो लग रहा है। और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा जय जयवंती, ठीक है। परमेल प्रवेशक राग कौन है, तो जय जयवंती है। और टेंशन मत लीजिए, अभी वैकेंसीज आने वाली हैं और सब कुछ अच्छा होगा। जो नेट का एग्जाम दे उनका भी अच्छा होगा।
तो चिंता मत करिए, आगे बढ़िए। वो कहा गया है कि चिंता करो वाकी जो अनहोनी होए, अनहोनी होनी नहीं और होनी होए सो होए। चिंता उसकी करो जो अनहोनी होए, जो अनहोनी होता है उसी की चिंता करनी चाहिए। अनहोनी होनी नहीं, अनहोनी कभी नहीं होती, और होनी होई सो होए। तो इसलिए अच्छे से आप अपनी तैयारी करिए और आगे बढ़िए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, और अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, खुश रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा, प्रिपरेशन के साथ जबरदस्त रहिएगा। और आज के लिए इतना ही। Thank you everyone. जय हिंद, जय भारत।